नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत अपने चानल पे सुमित कुवार एजुकेशन प्लाटफॉर्म पे तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कक्षा दस्वी विशय हिंदी दूसरी एकाई पाठ करमंक तीन श्रम साधना तो दोस्तों आज हम ये पाठ पढ़के समझने वाल तो दोस्तों चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं गुलामी की प्रथा संसार बर में हजारों वर्षों तक चल रही है उस लंबे अर्षे में विद्वान तत्ववेत्ता और साधू संतों के रहते हुए भी वह चलती रही गुलाम लोग खुद भी मानते थे कि वह फिर मनुष्य का विवेक जागरुप हुआ अपने जैसे ही हाड मास और दुख की भावना रखने वालों को एक दूसरे का भलवान मनुष्य गुलामी में रख जकड रखें क्या यह बात न्यायोचित है न्यायोचित है मतलब दोस्तो यह बात अच्छी है कि मतलब यह बात बोल सकते है कि बराबर है क्या यह इसका मिनिंग है यह प्रशना सामने आया इसको हल करने के लिए आपस में युद्ध भी हुए अंत में गुलामी की प्रथा मिटकर रही मिटकर रही इसी प्रकार राजाओं की संस्ता की बात है जगद भर में हजारो अर्शों तक व्यक्तियों का बादशाओं का राज चला पर अंत में क्या किसी की एक व्यक्ति को हजारों आदमियों को अपनी हुकुमत में रखने का आदिकर है यह प्रशना खड़ा हुआ उसे हल करने के लिए अने गनगोर युद्ध हुए और गनगोर युद्ध हुए और सदियों तक कही न कहीं जगडा चलता रहा असंक्य लोगों को यातनाए सहन करनी पड़ी यातनाए मतलब दर्द अंत में राज प्रता मिटकर मतलब राजा जो राज करते हैं, वो सब सिस्टम मिट गई और राज सत्ता प्रजा के हाथ में आ गई मतलब बोल सकते हम लोगों का राज आइसा बोल सकते हैं, वो आ गया, उसमें राजा यह चीज़ी नहीं रही उस समय, अभी हजारों वर्षों तक चलती हुई मान्यताओं को छोड़ देनी पड़ी मतलब बहुत पहले समय से जो प्रथा आ रही थी वो सब छोड़ दी गई और ऐसी ही कुछ बाते संपत्ति के स्वामित्व के बारे में भी हुई मतलब संपत्ति का स्वामित्व मतलब संपत्ति का मालिक ऐसा बोल सकते हैं संपत्ति के स्वामित्व और उसके अधिकार की बात जानने के लिए यह समझना जरूरी है कि संपत्ति किसे कहते है और वह बंती कैसे है आम तोर पर माना जाता है कि रुपया, नोट, सोना, चांदी का सिक्का ही संपत्ती है लेकिन यह खयाल गलत है क्योंकि यह तो संपत्ती के मापतोल के साधन मातर है मतलब इससे हम संपत्ती का मापन कर सकते हैं कि इसकी संपत्ती ज्यादा है और इसकी संपत्ती कम है संपत्य तो वे ही चीज हो सकती है जो किसी न किसी रूप में मनुष्य के उपयोग में आती है उनसे मैं कुछ ऐसी है जिनके बिना मनुष्य जिन्दा नहीं रह सकता ये वा कुछ सुख सुविदाय और आरम के लिए होती है संपती कुछ सुख सुविदाय और आरम के लिए ही होती है अन्ना वस्त्रा और मकान मनुष्य की प्राथमिक हवशकता है जिनके बिना उसकी गुजर बसर नहीं हो सकती इनके अलावा दूसरी अनेक चीजे हैं जिनके बिना मनुष्य रह सकता है प्रशना उड़ता है कि संपती रूपी ये सब चीजें बंती कैसे हैं शुरुष्टी में जो नाना वीद द्रव्य तथा प्राकुर्दिक सादन है नाना वीद मतलब अलग-अलग तरह कि उनको लेकर मनुष्य शरी श्रम करता है तब यह काम की चीजे बंती हैं अंतता संपती के मुख सादन दो है शुरुष्टी के द्रव्य और मनुष्य का शरीर श्रम यंत्रे से कुछ चीजे बंती लिखती हैं पर वे यंत्र भी शरीर श्रम के शरीर श्रम से ही बंते हैं और उनको चलने में भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष शरीर श्रम के आवश्चक्ता होती हैं, केवल बुद्धिक श्रम से कोई उपयोग की चीज नहीं बन सकती, अर्थात बिना शरीर श्रम के संपत्ति का निर्मान नहीं हो सकता, मतलब दोस्तों इसमें बताया गया है कि बुद्धि का इस्तमाल पूरी तरह से किया, फिर भी कही कही चीजों में बौधिक चीजों का उपयोग नहीं होता, कही कही जगों पे श्रम ही उपयोगी आता है, संपत्ति के स्वामित में शरील श्रम करने वालों का स्थान क्या है, जो प्रत्यक्षे शरील श्रम के काम करते हैं, उने तो गरिबी या कस्ट में ही अपना जीवन बिताना पड़ता है, और उनी के द्वारा उत्बादित संपत्ती दूसरे थोड़े से हातों में ही इकटी हो सकती है, इकटी होती रहती है, स्रमजीवियों की बनाई हुई चीजे व्यापारियों या दूसरों के हातों में जाकर उनके लेंदें से कुछ लोग मालदार बन जते हैं, वर्षबर मेनत कर किसान अन्न पैदा करते हैं, लेकिन बहुत दफ़ा तो उनकी खुद की आवशकताई भी पूरी नहीं हो सकती, पर वही अनाज व्यापारियों के पास जाकर उनको धनवान बनाता है, संपत्ती बनाते हैं मजदूर और धनी कटा होता है इनके पास, जो केवल व्यवस्ता करते हैं, मजदूरी नहीं करते, मतलब दोस्तों मैं आपको उदायन देता हूँ, उदायन आरता एक किसान है, वो बहुत अच्छे फसल होगाता है, पर दोस्तों जो व्यापारी लोग होते हैं, जो उससे खरीते हैं, वो बहुत कम कीमत पर खरीते हैं, और उसकी जो अपने मार्केट होते हैं जो अपनी मंडई होती है उदर बहुत डिमाड होती है उनकी तो वो क्या करते हैं कि किसान से अगर उन्होंने एक रुपे से कुछ चीज ली तो वो उदर जाके पाच या दस रुपे में वो चीज बेचते हैं तो दोस्तों देखा जाए तो जो महनत कर रहा है जो इसके लिए पसीना बाहरा है उसे कुछ नहीं मिल रहा है उसके बावजी उज्जो महनत नहीं कर रहा है थोड़ी सी बुद्धी का वापर कर रहा है उसको बहुत सारा धन मिल रहा है तो दोस्तों हमें ये सब इसमें समझ में आता है जीवन निर्वाह या धन कमाने के लिए अनिक व्यावसाय चल रहे हैं, इनके मोटे तोर पर दो वर्ग किये जा सकते हैं, कुछ व्यावसाय ऐसे हैं जिन में शरी श्रम आवश्यक हैं और कुछ ऐसे जो बुद्धी के बल पर चलाए जाते हैं, पहले प्रकार्यों के व्यावसाय को हम श्रम जीवियों के व्या पर दिव्यादपारी आदी ऐसे हैं जो अपना भर्ण पोशन बहुतिक काम से ही करते हैं, शरी श्रम के अपना शरी श्रम से अपना निर्वाह करने वाले किसान, मजदूर, बढ़ई, राज, लुहार, आदी, समाज के व्यावार के लिए इन बुद्धी जीवियों और श्रम जीवियों पर आधारित है, ऐसा होते हुए भी दुरुबाग्य है कि श्रम जीवियों की मजदूरी एवा आमदानी कम है, समाज में उनकी प्रतिष्टा नहीं है, और उनको अपना जीवन प्रायकस्ट में ही बिताना पड़ता है, तो दोस्तों मैंने जो पहले आपको उध प्यापरी उनको बहुत कुछ मिलता है, प्यापरी और उद्योग पतियों के लिए अर्तशास्त्रा ने वह नियम बताया है कि खरिद सस्ती से सस्ती हो और विक्री महंगी से महंगी, मुनाफे की कोई मर्यादा नहीं, जो कारखना मजदूरों के शरी इस्रम के बिना चल ही नहीं सकता, उसके मजदूर को हजार पाचसो मासिक से अधिक बले ही न मिले, पर व्यावस्तापों को कुपूंजी लगाने वालों को हजारों लाखों का मिलना गलत ही नहीं माना जाता। वे शिक्षा लए या तो सरकार द्वारा चलाए जाते हैं, जिनका खर्च आम जनता से टैक्स के रूप में वसुल किया जाता है, पैसे से चलाए जाता है या दानी लोगों की कुरुपा से, जो कुछ पढ़ने की फीज दी जाती है, वह तो खर्च के इसाप से नगण्य है उसको समाज का अधिक कुरुतद्निय रहना चाहिए, कि उस पैसे के बल पर वह विद्या पढ़कर योग्य प्राप्त बन सका, इस सारी शिक्षा में जो कुछ ज्ञान मिलता है, वह भी हजारों वर्शों तक अनेक तपस्वियों ने मेनत करके, को मेनत करके, जो कणकण पर अग्रहित कर रखा है, उसी के बल पर ही मिलता है, व्यापारी और उद्योग पती भी व्यापार की कला विद्यालेओं से अपने साथियों से एवर समाज से प्राप्त करते हैं, जब अपनी योग्यता प्राप्त करने में हमारा खुद का हिस्सा अल्पमत है, मतलब कम है और समाज की कुरुपा का अंश अत्याधिक हो मतलब ज्यादा है समाज का, तो हमें जो योग्यता प्राप्त हुई है, उसका उप्योग समाज को अधिक से अधिक देना और उसके बदले में समाज से कम से कम लेना यही म्यायत था हमारा कर्तव यह माना जा सकता है, चल रहा है क कुछ उल्टा ही, व्यक्ति समाज को कम से कम देने की इच्छा रखता है, समाज से अधिक से अधिक लेने का प्रहत्न करता है, कुछ भी न देना पड़े तो उसे रंज नहीं होता, मतलब उसे कुछ लगता नहीं, दुख नहीं होता, कुछ भावना ही नहीं होती उसे, यह गं आप दिखता है कि आर्थिक विशमता का एक मुख्यकारण बुद्धी का ऐसा उपयोगी है, शोषण भी प्राय उसी से होता है, समाज में जो आर्थिक और सामाजिक विशमता चल रही है और जिससे शोषण अंशाती होती है, उसे मिटाने के लिए जगत में अनेक योजनाए अब तक सामने आई है, और इन में से कुछ पर अमल भी हो रहा है, अहिंसा द्वारा यह जटिल प्रशन हल करना हो, तो गांधी जी ने इस आवश्य का आशय का सूत्र बताया है, पेट बरने के लिए हाथ पेर और ध्यान प्राप्त करने के लिए ध्यान देने के लिए बु का मिले, और चार घंटों के शरी श्रम से इतना मिल जाए कि उसका निर्वाह चल सके, अभी समाज में यह चल रहा है कि बहुत से लोग अपनी आजीवी का शरी श्रम से चलाते हैं, और थोड़े बहुदिक श्रम से, जिनके पास संपत्य अधिक है, वे आरम कर रहे हैं, उन उसके पीछे जो तत्य है, मतलब उसके पीछे जो सच है, वह हमें स्वीकार गरना चाहिए, बले ही हमारी दुरुबलता के कारण हमें उसे ठीक तरह से न निभा सके, क्योंकि आजीवी का की साधन सामगरी, मतलब आजीवी का मतलब दोस्तों मतलब बोल सकते हैं, कि साधन सा किसी न किसी के श्रम बीना हो ही नहीं सकती, इसलिए बिना शरीर श्रम किये सामगरी का उप्योक करने का ज्यायोचित अधिकार हमें नहीं मिलता, अगर पैसे के बल पर हम सामगरी खरिदते हैं, तो उस पैसे की जड भी अंत में श्रम ही है, मतलब हम जो चीजे करते हैं, हम ज धनिक लोग, मतलब जो पैसे वाले लोग हैं, अपनी ज्यादा संपत्तिका उपयोग समाज के हित में ट्रस्टिक के तौर पर करें, संपत्तिक का दान यद्निय और अबुदान यद्निय का भी आखिर आशे क्या है, अपने पास आवशक्ता से जो कुछ अधिक है, उस पर हम अपना अधिकार न समझ कर उसका उपयोग दूसरों के लिए करें, यह भी बहस चलती है कि दनिकों के दान से सामाजिक उपयोग के अनेक बड़े-बड़े कारिया होते हैं, जैसे कि अस्पताल, विद्यालयादी, अगर व्यक्तियों के पास समपत्ती इकटी न हो, तो समाज को यह लाब कैसे मिलेंगे, वास्तव में जब समपत्ती थोड़े से हतों में बंदी न रहकर समाज में फैली रहेगी, तो सहकार पद्धती से बड़े पैमाने पर ऐसे काम आसानी से चलने लगेंगे, और इनका लाब लेने वाले या चक या दीन की तरह नहीं, सन्मान पुरुवक लाब उठेंगे, अर्थशास्त्री करते हैं कि उत्पादन की प्रेणा के लिए व्यक्ति को स्वार्त के लिए अवसर देने होंगे, वरना देश में उत्पादन और संपत्ती नहीं बढ़ सकेगी, बचद भी नहीं होगी, अनुबव बताता है कि पुझी, गरीबी या बेकारी कि समस्या हल नहीं कर सकी है, नैतिक दृष्टी से भी स्वास्त वृत्ती का पोशन करना योग्य नहीं है, नैतिक दृष्टी से स्वार्थ वृत्ति का पोशन करना योग्य नहीं है, स्वार्थ वृत्ति मतलब दोस्तों मतलब लालची पन, ऐसे बोल सकते हैं, बहुत करके स्वार्थ का अर्थ होता है, परार्थ की हानी, उसी में ही स्परदा बढ़ती है, जिसके फला स्वरुक कुछ थोड़े से लोग ही लाव उटा सकते हैं, बहुस अंक्यों को तो हानी ही पोचती है, मानो वचित सहयोग की जगह, जंगल का कानू या मत्यन आये चलता है, अकिर यह देखना है कि समाज का कल्यान किस वृत्ती से होगा, अगर समाज में स्वार्थ उरुत्ती के लोग अधिक हों, तो क्या कल्यान के आशा रखी जा सकती है, समाज तो परोपका उरुत्ती के बल पर ही उच्छा उट सकता है, संपत्ती बढ़ाने के लिए स्वार्थ का आधार तोश पूर्ण है, मतलब दोस्तों इसमें हम अपने पास है, तो हमें वो दूसरों के उपर खर्च करने चाहिए, दूसरों के अच्छे के लिए खर्च करने चाहिए, उदार नर्त, अस्पताल, शिक्षा, तो दोस्तों इससे ही अपना समाज उच्छा उट सकता है, और समपत्ती बढ़ाने के लिए स्वार्थ का आधा करते हैं कहते हैं कि जिनके पास संपत्ती कट्टी हुई है उन पर कर लगा कर कल्यानकारी राज्य की स्तापना की जाए उसी आधर पर भारत को कल्यानकारी वेलिफेर राज्य मनाने की बात चली है कल्यानकारी राज्य का अर्थ यह है समझाता है कि सब तरह के दुर्बलों को प्राज्य सत्ता द्वारा मदद मिले। अर्थात बड़े पैवाने पर करवसुल करके उससे गरीबों को सहारा दिया जाए। और भारत जैसे देश में क्या इस बात का बन पाना संभव है। प्राथमी आवश्यक्ताओं के बारे में मनुश्य अपने पैरों पर खड़े रहन लायक हुए बिना स्वतंत्र नहीं रह सकता। किसी न किसी प्राकार उसे परादिन रहना होगा। मतलब दोस्तों जब तक आदमी खुद के पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता। मतलब उसके जो मुलबुत उसकी जो आवश्यक्ता हैं अन्न, वस्त्र और जो निवास हैं ये स तब उसके पास नहीं हो तो दोस्तों गों स्वलंत्र कैसे हैं। इसमें ये बताया गया है। हमारी सामाजीक विचारधारा में एक बड़ा-बारी दोश है हम शरी श्रम करना नहीं चाते। वरन उसे हीन दृष्टी से देखते हैं और जिनको शरी श्रम करना पड़ता है उ उन्हें समाज करना पड़ता है, उन्हें समाज में हिंदर्जे का मानते हैं, अमिर या गरीब कोई भी श्रम करना नहीं चाहता, धनीक अपने पैसे के बल से नोकरो द्वारा अपना काम चला लेता है, गरीब भूग की लाचारी से श्रम करता है, हमें यह वृत्ति बदलनी च श्रम की केवल प्रतिष्टा स्तापित कर संतोष नहीं मानना है, उसके लिए हमारी दिल में प्रिती होनी चाहिए, मतलब प्यार होना चाहिए, आज श्रमिक भी कर्तव या परायन नहीं रहा है, श्रम की प्रतिष्टा बढ़ाना उसी के हाथ में है, जिस श्रम में समाज को जिन्दा रखने की श्रमता है, वो श्रम का सही मुल्य, अगर श्रमिक जान लेगा, तो देश में आर्थी करांती होने में देर नहीं होगे, मतलब दोस्तों, हम ही इसमें क्या बताया है कि, देखो, हमारी समाजिक जो विचारदारा है, वो उसमें ही दोश है, मतलब उधारना गरीब लोगों और अमीर लोगों, वो काम करने से कत्राते हैं, ऐसा उसमें बताया है, पर दोस्तों, इसमें ये बताया है कि, बड़ा मानना चाहिए, इस कामों को उसकी प्रतिष्टा मिलनी चाहिए, ऐसे इसमें बताया है. गांदी जी ने श्रम और श्रमिक की प्रतिष्टा स्तापित करने के लिए कि रचनत्मक कारियों को लोकचेतना काम आध्यम बनाया है उनकी मान्यता के अनुसार हर एक को नित्य उत्पादन श्रम करना ही चाहिए यह उन्होंने और श्रमिक की प्रतिष्टा कायम रखने के लिए किया है। अब कुछ समय से जगत के सामने दया की जगह समता का विचाराया है। यह विशमता कैसे दूर हो कही कही लोगोंने हिंसा का मारग ग्रहन किया है। उसमें अनेक बुराईया निकलती है जो अब तक द दूर नहीं हो सकी है। विशमता दूर करने में कानुन भी कुछ मदद देता है। परन्तु कानुन से मानो अचित गुणों का सदबावना का विकास नहीं हो सकता। मात्मा जी ने हमें जो अहिंसा की विचारदारा दी है उसके प्रभाव का कुछ अनुभव भी हम कर चुक इसमें धनिकों से पूरा सहयोग मिलना चाहिए जैसे राजनिती स्वाराज्य का प्रश्ण काफी हद तक अहिंसा के मार्ग से ही शुल्जा वैसे ही आर्थिक और समजिक समता का प्रश्ण भी बहरत में अहिंसा के मार्ग से सुलजेगा ऐसे हम शरद्दा रखें तो दोस्तों इसमें बताया है कि हिंसा के मारग से मतलब हो सकता है पर जो अहिंसा के मारग से हो सकता है वो इतना फरक नहीं हो सकता तो दोस्तों उन्होंने बताया है कि कुछ प्रश्ण जो अहिंसा के इस मारग से हल होना संभाव है इसल लेककने शरद्धा व्यक्त की है, तो दोस्तों, हम आभी शब्द संसार पढ़ेंगे, तो ये कहा है दोस्तों, शब्द संसार है, तत्ववेत्ता, मतलब तत्वद्निय, और हुकुमत स्तिरि संसा, मतलब शासन, और दफा स्तिरि सं, मतलब बार मर्तबा, और गुजर बसर होना मतलब आजी वी का चलना तो दोस्तों आपको ये पार्ट और उसका समझाना और ये पार्ट आपको कैसे लगा मुझे जरूर कमेंट्स में लिखके बताईए आप चैनल पे नहीं हूँ तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और दोस्तों अपने ये बाजू की बेल अकोर भी दबाईए जिससे आने वाले वीडियो आपको पहले देखने को मिलेंगे और दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं इस पार्ट का स्वाध्या लेके अपने नेक्स्ट वीडियो में कब तक बाई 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 द्यान की लिए